हम लोग आ चुके हैं राउंड सिक्स पर टाटा स्टील के, और ये है Neils Grandelius versus Magnus Carlsen, या फिर आप कह लीजिए एक पैसा वसूल एक्शन थ्रिलर। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं आपको पता लग जाएगा। गेम की शुरुआत काफी नॉर्मल होती है। हमारे पास है तैमानो वेरिएशन सिसिलियन डिफेंस का, और स्पेसिफिकली बताएं तो ए सिक्स वाली लाइन। यहाँ पर चीजें इंटरेस्टिंग होना तब स्टार्ट होती है जब ग्रैंडेलियस ने खेला जी फोर। कार्लसन इसके लिए थोड़े से रेडी थे, knight captures D four, queen captures D four, फिर यहाँ पर आता है बी फाइव, क्वीन साइड पर स्पेस लेते हुए बिशप बी सेवन और रुक सी एट प्रिपेयर करते हुए। यहाँ पर ग्रैंडेलियस ने लॉन्ग कैसल किया, बिशप बी सेवन, एफ थ्री और रुक सी एट। क्योंकि यहाँ पर थ्रेट है बी फोर का, तो क्वीन डी टू, कि अगर बी फोर आए तो हमारी नाइट कहीं भी हट सके, क्योंकि अब चेकमेट नहीं होगा। बिशप बी फोर इस नाइट को पिन करते हुए bishop D four, F six, G five, और यहाँ पर एक गेम है डेटाबेस में जहां पर बिशप डी सिक्स खेला गया था, लेकिन यहाँ पर कार्लसन खेलते हैं engine top recommendation H six, और मूव तेरह से ही हमारे पास नई खिचड़ी है। G captures H six, knight captures H six, A three, इस बिशप को अटैक करते हुए फिर आता है बिशप कैप्चर्स ए थ्री, क्योंकि देखिए बिशप को आप ऑफ कोर्स पीछे ले जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर चीजें इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कार्लसन ने खेला bishop captures A three, pawn captures bishop और ई फाइव। अब आपको मटेरियल देना ही पड़ेगा। Knight captures B five intermediate move देते हुए, पॉन कैप्चर्स नाइट, फिर बिशप बी टू। अब आप देखिए तो यहां पर व्हाइट के पास है बिशप पेयर, लेकिन व्हाइट के किंग थोड़ा सा प्रेशर में है। कार्लसन यहां पर खेलते हैं डी फाइव, और डी फाइव मूव काफी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इंजन इसको कह रहा है ये मिस्टेक है। Bishop B five check, king F eight, और यहां पर आ सकता है इंजन के हिसाब से क्वीन बी फोर चेक। यहां पर आप जाएंगे किंग जी एट, फिर आएगा क्वीन बी थ्री, इस पॉन को पिन करते हुए, और यहाँ पर पॉन कैप्चर्स डी फाइव के बाद आप देखेंगे व्हाइट के पास दो पॉन है और यहाँ पर ब्लैक के पास कोई उतना एडवांटेज नहीं है इंजन के हिसाब से। लेकिन यहाँ पर ग्रैंडेलियस ने इंटरव्यू में बताया कि यहाँ पर वो नाइट डी सिक्स के बाद अब क्या खेलेंगे, जैसे कि बिशप पर अटैक, बिशप पीछे आएगा और रुक एच फोर, और इसी के साथ आप देख सकते हैं जितने भी पीसेस हैं ब्लैक के वो सब आ रहे हैं इस पुअर किंग को अटैक करने के लिए। तो ग्रैंडेलियस को लगा कि ये सेफ नहीं होगा, इसीलिए उन्होंने यहाँ पर खेला बिशप ए फोर और डी फोर खेलकर कार्लसन ने अपने कैंप की सारी समस्या खत्म की। Bishop B three, knight F seven, queen G four check, king G eight, rook D two, C two pawn को प्रोटेक्ट करते हुए bishop A six, F four, rook B eight. Queen पर अटैक है तो queen A four, bishop B five, queen B four, और यहां पर रिपीट होता है फिर कार्लसन यहाँ पर खेलते हैं रुक एच थ्री। कार्लसन इंटरेस्टेड नहीं है ड्रॉ में, इसीलिए रुक एच थ्री। अब आप देखिए तो यहाँ पर चीजें काफी आसान नहीं है। व्हाइट खेलता है F capture C five, F capture C five और रुक जी। यहाँ पर आप वीडियो पॉज कर कर सोचिए आप ब्लैक पीसेस से क्या खेलेंगे। तो अगर आपको ये मूव मिला बिशप ए सिक्स तो कॉन्ग्रेचुलेशन, और नहीं मिला तो कोई बात नहीं क्योंकि वर्ल्ड चैंपियन को भी ये मूव नहीं मिला। यहाँ पर बेस्ट मूव है बिशप ए सिक्स, इस क्वीन पर अटैक करते हुए। यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा बिशप कैप्चर्स एफ सेवन खेला जा सकता है। देखिए क्वीन कैप्चर नहीं कर सकती क्योंकि रुक चला जाएगा, और किंग भी कैप्चर नहीं कर सकता क्योंकि हम लोग सिंपली खेल देंगे किंग एच एट। अब यहाँ पर आप क्या खेलेंगे, ट्राई किया जा सकता है रुक जी थ्री, क्योंकि क्वीन आप नहीं कैप्चर कर सकते, रुक कैप्चर्स एच थ्री मेट है, बिशप गार्ड कर रहा है इस जी एट को। तो ब्लैक यहाँ पर ट्राई कर सकता है पहले इस रुक को कैप्चर करने का, लेकिन अब भी देखिए यहाँ पर चेकमेट आ सकता है, तो फिर ब्लैक ट्राई कर सकता है जी फाइव, लेकिन यहाँ पर एक कमाल की लाइन है queen captures D four, pawn capture करेगा, फिर bishop captures D four check, king H seven और रुक एच टू मेट। इसीलिए यहाँ पर किंग एच एट के बाद रुक जी थ्री और ब्लैक को यहाँ खेलना पड़ेगा रुक एच सिक्स। यहाँ पर देखिए क्वीन हैंगिंग है, बिशप हैंगिंग है और सब कुछ सिंपल उतना भी नहीं, लेकिन ब्लैक के पास एडवांटेज होता। गेम में खेला जाता है बिशप ई टू। अब ये मूव देखिए इतना एक्यूरेट इसलिए नहीं क्योंकि ए सिक्स पर बिशप सेफ था, उसको कोई भी अटैक नहीं कर रहा था। यहाँ पर बिशप कैप्चर्स एफ सेवन के बाद किंग ही कैप्चर कर लेता है और उसके बाद आता है queen A four, queen B seven mate threaten करते हुए, तो क्वीन बी फोर, यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं है कार्लसन ड्रॉ के लिए, क्वीन ए फोर, फिर आता है बिशप बी फाइव और रुक डी जी टू, कि अगर आप क्वीन कैप्चर करें तो rook captures G seven, queen pickup करते हुए, इसीलिए यहां पर आता है रुक एच सेवन इस पॉन को गार्ड करते हुए, queen B three check, bishop C four और क्वीन जी थ्री। और यहां पर फाइनली काफी कुछ एक्सचेंज होता है, रुक जी फाइव, और ये अलाउ करता है कार्लसन को sneaky bishop D three, rook F five check, उसके बाद हाँ ऑफ कोर्स यहाँ पर व्हाइट खेलता है रुक एफ टू इसको गार्ड करते हुए, लेकिन rook H six, rook D one, bishop captures E four, rook E one, ये देखिए अगर बिशप कहीं भी हटेगा तो ये पॉन चला जाएगा, ए फोर, और यहाँ पर ग्रैंडिलियस ने कमाल का ट्रैप सोचा, रुक सी फाइव के बाद बिशप ए थ्री। अब इस बिशप का एम है यहाँ ई सेवन पर जाने का, आप इसको यहाँ रोक नहीं सकते, ये किसी तरीके से चला जाएगा, इसीलिए यहाँ पर आता है रुक सी एट और बिशप बी ई सेवन। अब आप देखिए अगर इधर कहीं जाएंगे तो कैप्चर के बाद हम लोग बिशप कैप्चर कर लेंगे, तो रुक जी फोर एच थ्री, अब आपको रुक हटाना ही पड़ेगा।
तो रुक जी टू और यहाँ पर ट्रेड होने के बाद हमारे पास एक इक्वल एंड गेम है। कुछ देर दोनों प्लेयर ग्राइंड करते हैं और फाइनली यहाँ पर रुक ई फोर के बाद दोनों प्लेयर अग्री होते हैं ड्रॉ के लिए, क्योंकि ये end game of course draw है। लेकिन कमाल का गेम था और देखकर मुझे काफी अच्छा लगा। आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।